श्री शिवाय नमस्तुभयम, हर हर महादेव, जय महाकाल। आप सभी को पता है कल है अमावस्या का बहुत ही पवित्र सा दिन और यह अमावस्या है देव पितृ अमावस्या। और इस दिन अमावस्या के दिन आपको करना है स्वधा वाला उपाय। देखिए, एक वाला उपाय होता है जो कि आपको स्वधा एकादशी के दिन करना होता है और एक यह स्वधा वाला उपाय है जो आपको अमावस्या के दिन करना होता है। अगर आपके घर में किसी भी तरीके का कोई दोष है, चाहे पितृदोष हो, काल सर्प दोष हो, किसी भी तरीके का कोई दोष है जिसकी वजह से परिवार की उन्नति नहीं हो रही है, परिवार का मान सम्मान नहीं बढ़ रहा है, एक के बाद एक समस्या परिवार में आती ही चली जा रही है, परेशान हो, घर में जाने तक का मन नहीं करता है, तो समस्त समस्याओं को खत्म करने के लिए मात्र एक छोटा सा उपाय, इस देव स्वधा वाले उपाय को एक चावल के दाने से आप सभी लोगों को अमावस्या के दिन जरूर करना है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन करके और समझ करके पूरे उपाय को बड़े ही विस्तार से बताऊंगा, परंतु उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी प्रार्थना कि जो लोग पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक करके देवा आदिदेव महादेव जी का कोई सा भी प्यारा नाम कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिए। इस पूरे वीडियो के अंदर हम लोग स्वधा उपायों के बारे में बात करेंगे जो कि आपकी सारी समस्याओं को खत्म करेगा, आपकी बड़ी से बड़ी कामना की पूर्ति करेगा। तो ध्यान से सुनते चले जाना, समझने की कोशिश करना। सबसे पहले बात करते हैं पहले वाले उपाय की, जो कि आप आपको स्वधा वाला उपाय करना है। देखिए, अगर आपके घर में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है, किसी की वजह से कोई दोष है, जैसे कि कोई पितृदोष है, किसी ने कह दिया कि आपके घर में कोई पितृदोष है या फिर कोई काल सर्प दोष है, किसी भी तरीके का कोई वास्तु दोष है, कुछ भी है जिसकी घर वजह से परिवार की उन्नति नहीं हो रही है, परिवार का मान सम्मान नहीं बढ़ रहा है, घर में धन नहीं आ रहा है, क्लेश बहुत ज्यादा होता है, एक के बाद एक समस्या आती ही चली जा रही है, तो इस अमावस्या के, के दिन आपको लेना होगा एक चावल का दाना। जो आप एक चावल का दाना लोगे वह कैसा होना चाहिए? अक्षत होना चाहिए, जो कहीं से भी खंडित टूटा फूटा ना हो, ठीक है, और किसी भी समय कर सकते हो। आपको क्या करना है, परिवार के किसी भी एक व्यक्ति को अपने दाहिने हाथ की हथेली पर इस तरीके से एक चावल का दाना रख लेना है। रख लोगे, रखने के पश्चात आपके घर में जहां पर भी पानी पीने का स्थान है, देखिए आपकी जो मॉड्यूलर किचन है, अगर वहां पर आरओ सिस्टम है तो आरओ सिस्टम के, के पास चले जाइए, जहां से आप पानी पीते हो उस परिंडे के पास। यह परिंडा जो होता है ना, ये आपके पितरों का स्थान होता है, जिससे भी आप पानी पीते हो ना, आपको क्या करना है, अपने हाथ को जिसके ऊपर आपने एक चावल का दाना रखा हुआ है ना, आपको इस परिंडे से टच करना है अपने हाथ को, और अपने हाथ को टच करने के पश्चात इस हाथ को लेकर के आप अपने पूरे घर में फिर जाना है ओम नमः शिवाय मंत्र का स्मरण करते हुए। ठीक है, पूरे घर में आपने फिर लिया। पूरे घर में फिरने के पश्चात आपको एक लोटा शुद्ध जल और इस एक चावल के दाने को साथ ही साथ एक दीपक जो आप लोगे वो लोगे गौ माता के घी का यहाँ होना चाहिए, गौ माता का घी, और इसके अंदर लगाओगे गोल बाती, ठीक है। तो जो चावल का दाना आपने पूरे घर में घुमाया है, उस चावल के दाने को एक लोटा जल और इस वाले दीपक को लेकर के पहुंच जाना बाबा के मंदिर शिवलिंग के पास में। अब उपाय करने का एक खास नियम और तरीका ध्यान से सुनिए। आपको यहां पर उत्तर दिशा नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ मुंह करके खड़े हो जाना है, है ना। सबसे पहले आपको एक लोटा शुद्ध जल देव आदिदेव महादेव जी के शिवलिंग पर समर्पित करना है। ओम नमः शिवाय श्री शिवाय नमस्तुभ्यम पंचाक्षरी मंत्र या षडाक्षरी मंत्र का स्मरण करते हुए ये कर दोगे। ये कर देने के पश्चात जो आपने एक चावल का दाना लिया है ना, उस एक चावल के दाने को वहां पर आपको शिवलिंग पर समर्पित करना है। और शिवलिंग पर समर्पित करते वक्त आपको छोड़ना नहीं है, उसे पकड़े रहना है और पकड़ करके ही आपको पांच बार स्वधा शब्द का स्मरण करना है। पांच बार आपको बोलना है स्वधा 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 और स्वधा। ऐसे पांच बार आपको बोलना है। अपने हृदय की बात, अपनी कामना बाबा से कह करके अपना नाम और गोत्र बोल करके वापस चले आ जाइएगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा, जो आप एक दीपक लेकर के आए हो ना, वो बाबा की शिवलिंग जो रहती है, यानी कि जो चौखट है, उस चौखट पर एक दीपक है ना, आपको यहां पर प्रज्वलित करके जरूर आना है। पांच बार स्वधा का जो क्रम पूज्य गुरुजी ने बताया कि स्वधा जो है मैया पार्वती जी की नानी का नाम है, जो कि पितृलोक में निवास करती है और आपकी कहीं ना कहीं घर की भी कोई बड़े पंडित को बुलाने की जरूरत नहीं है कि भैया हमारे यहां पर पितृदोष का कुछ है तो पितृदोष हटाइए, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप सिर्फ इस वाले उपाय को अमावस्या के दिन करना स्टार्ट कर दीजिए। बहुत अद्भुत उपाय है, जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।